जय माता दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, सुबह सुबह तुलसी पर जल चढ़ाते समय बोल दे एक छोटा सा मंत्र, धन धान्य से भरा रहेगा आपका घर। सनातन धर्म में तुलसी के पौधे को काफ़ी अहमियत दी जाती है। चाहे किसी रोग में आप तुलसी का यूज़ कर रहे हो या आप घर के वास्तु दोष को दूर करने के लिए तुलसी का पौधा लगा रहे हैं, तुलसी हर तरीके से हमारे लिए उपयोगी साबित होती है। कहते हैं तुलसी के पौधे में माँ लक्ष्मी का वास होता है, इसीलिए तुलसी के पौधे को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। कहते हैं जिस घर में तुलसी का पौधा लगा होता है वो घर धन धान्य से भरा होता है। साथ ही तुलसी की पूजा करने से भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। भगवान विष्णु को तुलसी सबसे अधिक प्रिय है। तुलसी के पत्तों के बिना भगवान विष्णु की पूजा में प्रसाद नहीं चढ़ाया जाता। माना जाता है तुलसी पर जल अर्पित करना बेहद ही शुभ होता है। जिस घर में तुलसी का पौधा लगा होता है उस घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। लेकिन क्या आप जानते हैं तुलसी पर जल चढ़ाते समय एक छोटा सा मंत्र भी हमको पढ़ना होता है, तभी हमें पूजा का फल मिलता है। और साथ ही तुलसी का घर में सही दिशा में लगा होना जरूरी है। बहुत से लोग तुलसी पर जल चढ़ाते हैं लेकिन ना तो वो तुलसी को सही दिशा में रखते हैं और ना ही तुलसी पर जल चढ़ाते समय मंत्र का उच्चारण करते हैं, जिसके कारण हमें पूजा का लाभ नहीं मिल पाता। तो चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि तुलसी को रखने की सही दिशा क्या है, किस दिन तुलसी को घर में लगाना शुभ होता है, साथ ही तुलसी पर जल चढ़ाते समय हमें किन मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। ये सब जानने के लिए मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Satvik Mann में। दोस्तों, हमारे धार्मिक शास्त्र में तुलसी पर जल अर्पित करने के कुछ नियम बताए गए हैं। शास्त्र कहता है सुबह सवेरे उठकर नहा धोकर ही तुलसी पर जल अर्पित करें, लेकिन तुलसी पर जल अर्पित करने से पहले एक लोटा सूर्य भगवान को जल अर्पित करना चाहिए। कुछ लोग सवेरे उठकर सबसे पहले तुलसी पर जल अर्पित करते हैं, उसके बाद भगवान सूर्य को जल अर्पित करते हैं, जो कि बिल्कुल तरीका गलत होता है। तो इसीलिए सबसे पहले जल हमें सूर्य देव को अर्पित करना चाहिए, उसके बाद तुलसी में जल अर्पित करना चाहिए। सूर्य देव को हमेशा तांबे के पात्र से जल अर्पित करें और उनके लोटे में लाल रंग का कोई सिंदूर, कुमकुम कुछ भी चीज़ आप डाल सकते हैं या गुड़ डालकर भगवान सूर्य को अर्पित करें। कभी भी फीका जल अर्पित नहीं करना चाहिए। इसके बाद पूजा पाठ करके तुलसी पर जल अर्पित करें। जब भी आप तुलसी पर जल अर्पित करें तो ओम ओम मंत्र का ग्यारह इक्कीस बार आप जाप कर सकते हैं। कहते हैं ये मंत्र जाप करने से बुरी नजर से बचाव होता है, साथ ही घर में धन धान्य की भी वृद्धि होती है। दोस्तों, कहते हैं भगवान विष्णु को तुलसी सबसे अधिक प्रिय है, इसलिए विष्णु भगवान की पूजा में तुलसी दल जरूर चढ़ाया जाता है। इसीलिए तुलसी का पत्ता तोड़ते समय ओम सुभद्राय नमः, मात स्तुलसी गोविंद हृदयानंद कारिणी नारायणस्य पूजार्थ चिनोमी त्वा नमस्तुते, इस मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। ऐसा करने से पूजा का दुगना लाभ मिलता है। साथ ही जब तुलसी दल तोड़ते हैं तो उस समय तुलसी माता से अनुमति जरूर ले लेनी चाहिए और इस मंत्र का उच्चारण करने से हम पाप के भागीदार भी नहीं बनते हैं। जीवन में यदि आप सफलता पाना चाहते हैं तो तुलसी पर जल चढ़ाते समय महाप्रसाद जननी सर सौभाग्यवर्धिनी आदि व्याधि हरा नित्य तुलसी त्वं नमस्तुते, इस मंत्र का कम से कम तीन बार उच्चारण जरूर करें। और जब भी तुलसी पर जल चढ़ाएं तो तुलसी की परिक्रमा जरूर करनी चाहिए। अगर आपकी कोई ऐसी जगह पर तुलसी रखी है जहां आप तुलसी की परिक्रमा नहीं करते हैं तो जहां पर आप जल देते हैं उसी जगह खड़े होकर आप परिक्रमा कर सकते हैं। ऐसा करने से आपके तरक्की के नए रास्ते खुलने लगते हैं। अगर किसी को नजर लग गई है तो उसके सिर से लेकर पांव तक सात तुलसी के पत्ते, सात काली मिर्च के दाने लेकर इक्कीस बार उतार दें, यानी कि इसे आप घड़ी की सुई की दिशा में घुमाएं और इसके बाद इसे नदी में प्रवाहित कर दें। ये काम आपको अनटोक करना है, कोई आपको टोकना नहीं चाहिए किसी को।
ऐसा करने से बुरी नज़र दूर होती है। साथ ही tulsi जब भी लगाएं तो हमेशा उत्तर दिशा में या उत्तर पूर्व दिशा में या पूर्व दिशा में tulsi लगाना शुभ माना जाता है। कहते हैं इस तरफ tulsi लगाने से घर का वास्तु दोष दूर होता है और घर में माँ लक्ष्मी का स्थायी वास होता है। शाम के समय tulsi के नीचे दिया ज़रूर लगाना चाहिए और जब भी tulsi पर दिया जलाएं तो हमेशा चावल दल ज़रूर अर्पित करने चाहिए, यानी कि एक कटोरी में चावल लेकर या धरती में आप चावल बिछाकर उसके ऊपर दिया रखें। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी हमारी पूजा को स्वीकार करती हैं। अगर आप tulsi पर दिया जलाते हैं और उसके नीचे चावल का आसन नहीं लगाते तो माँ लक्ष्मी यानी कि माँ tulsi उस दिए को स्वीकार नहीं करती हैं। तो ये कार्य आपको ज़रूर करना चाहिए। इसके बाद आप चावलों को या तो सुबह के समय चिड़ियों को डाल सकते हैं या अगले दिन आप उन्हीं चावलों को यूज़ कर सकते हैं। तो यही tulsi पर जल चढ़ाने का, दिया जलाने का सही तरीका होता है। इसके अलावा गुरुवार के दिन tulsi की जड़ में कच्चा दूध भी ज़रूर अर्पित करें। ऐसा करने से भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी की कृपा भी बनी रहती है। साथ ही ध्यान रखें, जब भी tulsi में जल चढ़ाएं तो सबसे पहले tulsi की जड़ में जल चढ़ाया जाता है, उसके बाद tulsi के मध्य भाग में और उसके बाद सबसे ऊपर की ओर जल चढ़ाना चाहिए। ये था tulsi पर जल चढ़ाने का सही तरीका। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आप सबके लिए यूजफुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई और आपको लगा हो कि आपको कोई जानकारी मिली है, वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि ऐसी ही और वीडियो आपको समय से मिल सके। तो चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।